हेलो दोस्तों, आज की बुक समरी है बेटर एंड फास्टर, यानी बेहतर और तेज। इसको लिखा है जेरेमी गोटचे ने। दोस्तों, क्या आप भी इस बात से परेशान हैं कि कॉलेज में आपको जो कुछ सिखाया गया था उसकी मार्केट में अब मांग नहीं रही है? क्या आप भी इस बात से डर रहे हैं कि कहीं आप इस वक्त में पीछे ना रह जाएँ? अगर हाँ, तो यह किताब नए आइडियाज को खोजने और उन्हें लागू करने में आपकी मदद कर सकती है। इस किताब की मदद से आप खुद को अपनी समस्याओं से बाहर निकालकर नई आदतों के आसमान में उड़ना सीख सकते हैं। यह किताब हमें उन छह तरीकों के बारे में बताती है जिनकी मदद से हम एक नए आइडियाज को खोजकर उसे अपनी जिंदगी में लागू कर सकते हैं। साथ ही यह किताब हमें बताती है कि किस तरह से आप अपनी इंडस्ट्री को पहचान कर उसके हिसाब से एक अलग और बेहतर प्रोडक्ट बना सकते हैं। किस तरह से आप एक नया आइडिया पैदा कर सकते हैं। बिजनेस में भविष्य का अनुमान लगाना क्यों जरूरी है, वे कौन से तरीके हैं जिन्हें अपनाकर एक कंपनी कामयाब बन सकती है। अभी दोस्तों आगे बढ़ते हैं better and faster book summary की तरफ। सबसे पहले NCR Readers Club में फिर से आपका स्वागत है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे वीडियो सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, ऑथर कहते हैं कामयाब होने के लिए प्रेजेंट में जीना बहुत जरूरी होता है। ज्यादातर लोगों को लगता है कि कामयाबी हासिल करने के लिए जिन खूबियों की जरूरत होती है उनमें वे सारी खूबियां हैं। हालांकि खुद पर भरोसा करना अच्छी बात है, लेकिन कभी-कभी इस तरह से भरोसा करना हमारे लिए कुछ समस्याओं को पैदा कर सकता है जो हमारे नाकाम होने की वजह बनती हैं। आइए कुछ इस तरह की समस्याओं को जानते हैं। सबसे पहली समस्या होती है कॉम्प्लिकेसी। इसका मतलब होता है अपनी पिछली कामयाबी को याद कर करके खुद को शाबाशी देते रहना। इसका एक अच्छा एग्जाम्पल है टैक्सी इंडस्ट्री। जब तक उबेर नहीं आया था उस वक्त तक टैक्सी इंडस्ट्री बहुत ज्यादा चला करती थी। लोग खुद की टैक्सी लेकर सड़कों पर निकल लेते थे और शाम तक अच्छा पैसा कमा कर लौटते थे। लेकिन ओला और उबेर के आ जाने के बाद लोगों ने ऑनलाइन टैक्सी बुक करना शुरू कर दिया और ज्यादातर लोग इसे इस्तेमाल करके अपना समय बचाने लगे। वे टैक्सी को नहीं खोजते, बल्कि अब टैक्सी खुद उन्हें खोजते खोजते उनके घर पर आने लगी। लेकिन टैक्सी इंडस्ट्री अब भी पुराने तरीके पर काम कर रही थी, जिसकी कीमत उसे चुकानी पड़ी। दूसरी समस्या तब पैदा होती है जब आप आगे चलकर वही काम करने लगते हैं, जिससे बीते वक्त में आपको कामयाबी मिली थी। समय के साथ साथ काम करने के तरीकों का न बदलना और उसी काम को बार बार करते रहना हमारे लिए नुकसान की वजह बनता है। एग्ज़ाम्पल के लिए आप जीरोक्स इनकॉर्पोरेशन को ले लीजिए। जीरोक्स अपने समय की सबसे बड़ी जीरोक्स मशीन बनाने वाली कंपनी थी। लेकिन समय के साथ जमाना डिजिटल होता जा रहा था और जीरोक्स अभी इस बात को समझ नहीं पाया था। इसके बहुत सारे उदाहरण आपको मिल जाएँगे, जैसे एचएमटी, नोकिया आदि। तीसरी समस्या है प्रोटेक्टिवनेस, जिसका मतलब होता है खुद को बदलने से रोकना और यह सोचना कि हालात हमेशा ऐसे ही रहेंगे। इसका एग्ज़ाम्पल है कोडक कैमरा। जमाना बहुत तेज़ी से रील वाले कैमरे से भागते हुए डिजिटल कैमरे की तरफ़ आ रहा था, लेकिन कोडक नई टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट करने के बजाय अपने पुराने कैमरे को मार्केट में लेकर आ रहा था, जिसका नतीजा यह हुआ कि 2012 में वो कंपनी बैंकरप्ट हो गई। अपनी भूख को कभी मिटने ना दें और जितना हो सके नया सीखने की कोशिश कीजिए। जैसा कि हमने देखा कि हम अक्सर अब के वक्त को देखना छोड़कर पुरानी चीज़ों को पकड़े रहते हैं, जिसकी हमें भारी कीमत चुकानी पड़ती है, लेकिन हम इन्हें बड़ी आसानी से भगा भी सकते हैं। आइए देखें कैसे। सबसे पहले तो आप अपने अंदर कभी न खत्म होने वाली भूख को पैदा कीजिए, ताकि आप हर वक्त बाहर निकलकर कुछ अलग अलग तरह के मौकों को खोजते रहें, जिससे कि आपकी भूख मिट न सके। इसका अच्छा एग्ज़ाम्पल अमेजॉन और नेटफ्लिक्स है। यह दोनों कंपनियाँ समय समय पर अलग अलग तरह की सुविधाएँ अपने ग्राहकों के लिए लेकर आती हैं। अमेजॉन सिर्फ़ सामान बेचने को छोड़कर अब म्यूज़िक, मूवीज़ भी बेचता है। साथ ही उसने ऑडिबल के साथ किताबों को पढ़ने का एक और आरामदायक तरीका निकाल दिया है। हर साल के बदलते माहौल में यह खुद को ढालता रहता है। इसके बाद आप हर बार बाहर निकलकर यह जानने की कोशिश कीजिए कि इस समय मार्केट में क्या नया चल रहा है। आप यह पता करने की कोशिश कीजिए कि आपके ग्राहकों को इस समय क्या पसंद आ रहा है, ताकि आप एक काम को बार बार एक तरीके से ना करके अलग अलग तरीके से करें।
इस तरह से आप समय के साथ अपने काम करने के तरीके को भी आगे ले, लेकर जा सकते हैं। इससे आपको अपने दिमाग के नए हिस्सों का इस्तेमाल करने का मौका भी मिल सकता है और आपको अपनी कुछ खास खूबियों के बारे में भी पता लग सकता है। इसके बाद आप अपनी पुरानी पर्सनैलिटी को बर्बाद करने के लिए हमेशा तैयार रहिए। इसका मतलब है किसी भी चीज़ के साथ चिपक कर मत बैठिए, खुद को समय के साथ बदलते रहिए। मार्केट के ट्रेंड को पहचान कर मिलाना या बांटना सीखिए। यहाँ से हम उन छह तरीकों की बात करेंगे जिनका इस्तेमाल करके आप प्रतियोगिता को खत्म करके अपना एक अलग ब्रांड बना सकते हैं। इस सबक में हम पहले दो तरीकों के बारे में बात करेंगे, जिनका नाम है मिलाना और बांटना। मिलाने का मतलब है कि मार्केट में हो रही उथल पुथल का फ़ायदा उठाकर या ग्राहकों की चल रही पसंद का फ़ायदा उठाकर कुछ ऐसा बनाना जिससे कि आप उनके दिमाग पर छा सकें और खुद को प्रतियोगिता से अलग कर सकें। आप चाहें तो अलग अलग तरह के ट्रेंड का इस्तेमाल कर सकते हैं। एग्ज़ाम्पल के लिए आप आईफोन के एक ऐप को ले लीजिए जिसका नाम है ज़ॉम्बीज़ रन। जैसा कि हम अपने आसपास देख सकते हैं कि हर कोई चाहता है कि वो अपनी सेहत पर ध्यान दे। सेहत का मार्केट बहुत बड़ा है, इसलिए आईफोन ने इसका फ़ायदा उठाकर एक फिटनेस ऐप बनाया। साथ ही लोगों को ज़ॉम्बीज बहुत पसंद होते हैं। अब चाहे वो कोई गेम हो या मूवी, इन दोनों ट्रेंड्स को उसने जीपीएस से मिलाया और एक जॉगिंग ऐप बना दिया, जो कि ग्राहकों को बहुत पसंद आ रहा है। इसके बाद आप बांटना सीखिए। इसका मतलब होता है कि आप कुछ ऐसा अलग कर दीजिए जिससे कि आप भीड़ से अलग हो जाएँ। आप चाहें तो एक ऐसी सुविधा दे सकते हैं जिसकी नकल कर पाना लगभग नामुमकिन हो, या फिर एक ऐसी चीज़ अपने ग्राहकों को दे सकते हैं जिसे इस्तेमाल करते वक्त उन्हें लगे कि वे सबसे अलग लग रहे हैं। एग्ज़ाम्पल के लिए आप गूगल को ले लीजिए, जिसका सर्च एल्गोरिथम इतना ज़्यादा अच्छा है कि उसकी नकल कोई नहीं कर पाता। इसके लिए आपको सबसे पहले अपनी सबसे बड़ी कमज़ोरी को पहचान कर उसे अपनी सबसे बड़ी ताकत में बदलना होगा। आपको यह देखना होगा कि आप अपने ग्राहकों को ऐसा क्या दे सकते हैं जिससे या तो उनकी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा आसान हो जाए या फिर वे आपके प्रोडक्ट को इस्तेमाल करते वक्त यह महसूस करें कि वे सबसे अलग लग रहे हैं। खुद को प्रतियोगिता से अलग करने के लिए साइक्लिसिटी और रिडायरेक्शन का इस्तेमाल कीजिए। इस सबक में हम उन तरीकों की बात करेंगे जो भविष्य का अनुमान लगाकर काम करने में हमारी मदद करते हैं। ये दो तरीके हैं, साइक्लिसिटी और रिडायरेक्शन। इन तरीकों की मदद से हम इस समय चल रहे ट्रेंड या मार्केट की हालत को देखकर यह पता लगाते हैं कि भविष्य में इसके हिसाब से क्या हालत हो सकते हैं। एक बार हमें यह पता लग जाए तो हम भविष्य जानकर उसके लिए खुद को तैयार कर सकते हैं। सबसे पहले हम साइक्लिसिटी की बात करते हैं। आपने शायद यह सुना होगा कि इतिहास खुद को दोहराता है। साइक्लिसिटी शब्द का मतलब यह है कि यहाँ पर सब कुछ एक साइकिल में चलता है। एक घटना के घटने के बाद दूसरी घटना का पता लगाया जा सकता है। अगर हमारे पास सही जानकारी हो तो। एग्जाम्पल के लिए 2008 में जब हर कोई रियल एस्टेट में अपना पैसा लगाने लगे थे तो कुछ एक्सपर्ट यह समझ गए थे कि इसका स्टॉक मार्केट इतना ज़्यादा ऊपर उठ गया है कि यह कभी भी क्रैश कर सकता है। इस घटना को देखकर उन्होंने भविष्य का अंदाज़ा लगा लिया और खुद को उसमें इन्वेस्ट करने से बचा लिया। इस तरीके का इस्तेमाल फ़ैशन की कंपनियाँ करती हैं। वे मार्केट को देखकर यह पता लगाने की कोशिश करती रहती हैं कि आने वाले वक्त में ग्राहकों को किस तरह का फ़ैशन पसंद आएगा। फिर वे उसके हिसाब से अपने प्रोडक्ट को लॉन्च करती हैं। इसके बाद का तरीका है रिडायरेक्शन। इस शब्द का मतलब है दिशा को बदलकर ठीक करना। यहाँ पर इस शब्द का मतलब है कि वो चीज़ें जो इस समय ग्राहकों को पसंद नहीं आ रही हैं, उन्हें किसी और तरह से पेश करके उनके सामने लाना कि वे उसे पसंद करने लगे। इसमें हम कुछ इस तरह से काम करते हैं कि हम एक नेगेटिव चीज़ को अच्छा बनाकर लोगों के सामने लाएँ। इसके लिए आपको मार्केटिंग की अच्छी जानकारी होनी चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि लोग असल में क्या चाहते हैं और आप अपने प्रोडक्ट में किस तरह का सुधार करके उसे ग्राहकों की नज़र में अच्छा बना सकते हैं। अपने प्रोडक्ट को कम करके आप तेज़ी से आगे बढ़ सकते हैं। ज़्यादा का मतलब हमेशा अच्छा नहीं होता। अगर आपके पास ज़्यादा प्रोडक्ट्स होंगे तो आप अपना ध्यान किसी एक पर अच्छे से नहीं दे पाएँगे। इसलिए सबसे पहले अपने मार्केट को पहचानिए और उसके हिसाब से एक प्रोडक्ट को चुनिए। आप यह देखिए कि ग्राहकों को कौन सा प्रोडक्ट ज़्यादा पसंद आ रहा है और क्यों। सबसे पहले एक छोटे मार्केट में अपने उस खास प्रोडक्ट को लोगों तक पहुंचाइए और देखिए कि क्या उन्हें वह पसंद आता है। फिर आप धीरे धीरे अपने मार्केट को बढ़ा सकते हैं।
बहुत से प्रोडक्ट मार्केट में ऐसे हैं जो हर तरह के ग्राहकों को छोड़कर बस एक खास तरह के ग्राहकों पर ध्यान देते हैं। वे कुछ ग्राहकों पर खास ध्यान देकर बहुत फ़ायदा कमाई करते हैं। एग्जाम्पल के लिए आप कुत्तों का खाना बेचने वाली कंपनियों को ले सकते हैं। वे उन पर ध्यान नहीं देते जो बिल्लियाँ पालते हैं और ना ही उन पर जो कुछ नहीं पालते। उनका खास ध्यान सिर्फ़ उन लोगों पर होता है जो कुत्ते पालते हैं। इसके बाद आता है रफ्तार को बढ़ाना। इसमें आप अपने प्रोडक्ट की कुछ खास खूबियों को पहचान कर उनके बारे में अपने ग्राहकों को बताते हैं। इसमें आप अपने ग्राहकों को यह बताने की कोशिश करते हैं कि आपका प्रोडक्ट बाकी की कंपनियों के प्रोडक्ट से क्यों अच्छा है और लोगों को आपका प्रोडक्ट क्यों इस्तेमाल करना चाहिए। इस तरह से आप उनका ध्यान खींचकर, उनका भरोसा जीतकर बहुत तेज़ी से आगे बढ़ सकते हैं। अपनी इंडस्ट्री को पहचान कर अपना ध्यान उस पर लगाइए। एक बार आप इन छह तरीकों को समझ जाएँ तो आप किसी भी मार्केट में अपना एक खास प्रोडक्ट लॉन्च कर सकते हैं या लॉन्च करके उसे कामयाब होता हुआ देख सकते हैं। लेकिन इसके लिए सबसे पहले आपको एक आइडिया चाहिए होगा और साथ ही उस आइडिया को आइडिया से हकीकत में लाने का तरीका भी चाहिए होगा। जब आप एक नया आइडिया खोजने के लिए निकलें तो आप जितनी ज़्यादा रिसर्च करें, उतना ज़्यादा अच्छा होगा। आप सिर्फ़ अपने आसपास की चीज़ों को ना देखकर यह देखिए कि किस तरह से आप एक बेहतर आइडिया बना सकते हैं। आप चाहें तो दो या दो से ज़्यादा आइडियाज़ को मिला भी सकते हैं। आप चाहें किसी भी तरह का प्रोडक्ट बेचिए, आपको भविष्य का अनुमान लगाना आना चाहिए। आपको यह पता होना चाहिए कि आने वाले समय में लोगों को क्या पसंद आएगा और उससे भी पहले यह पता होना चाहिए कि क्या उन्हें आपका प्रोडक्ट हमेशा पसंद आएगा। खास तौर पर अगर आप फ़ैशन इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं तो आपको इसमें माहिर बनना होगा। फ़ैशन बहुत तेज़ी से बदलता रहता है। जब तक एक फ़ैशन इंडस्ट्री एक फ़ैशन को पहचान कर उसके हिसाब से कपड़े बनाकर मार्केट में अपने ग्राहकों तक पहुंचाती है, तब तक वो फ़ैशन पुराना हो चुका होता है। इसलिए इस तरह की इंडस्ट्री में अगर आप भविष्य का अनुमान लगाना नहीं जानेंगे तो आप कभी कामयाब नहीं हो सकते हैं। कपड़े बनाने वाली कंपनी जारा सिर्फ़ चौदह दिन के अंदर एक नए फ़ैशन को पहचान कर उसके हिसाब से कपड़े बनाकर मार्केट में ले आती है और इस तरह से वो कामयाब है। आने वाले समय में थ्री प्रिंटिंग से कपड़े बनना शुरू हो सकता है। इसका मतलब ये है कि जो कंपनियाँ अभी इस टेक्नोलॉजी को अपनाने की कोशिश करेंगी, वे भविष्य में कामयाब होंगी। इस बदलते वक्त में किसी भी एक चीज़ या एक आदत से चिपके रहना बहुत नुकसानदायक हो सकता है। खुद को हमेशा नए आइडियाज़ और नई आदतों को अपनाने के लिए तैयार रखिए और कभी भी अपने पुराने व्यक्तित्व को खत्म करने में हिचकिचाइए मत। मार्केट में घूम घूम कर अपने ग्राहकों में चल रहे ट्रेंड को पहचानने की कोशिश कीजिए। इस वक्त के हालात को देखकर भविष्य के लिए खुद को तैयार कर लीजिए ताकि आप प्रतियोगिता से बाहर रह सकें। साइक्लिसिटी किसी नए मौके को खोजने का एक बहुत अच्छा तरीका साबित हो सकता है। दिए गए चार तरीकों को इस्तेमाल करके आप इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। उन चीज़ों पर ध्यान दीजिए जो खुद को दोहरा सकती हैं, ताकि आपको एक नया मौका मिल सके। तुरंत काम कीजिए क्योंकि नए मौके हमेशा नहीं रहेंगे। यह पता करने की कोशिश कीजिए कि आगे क्या हो सकता है, ताकि आप प्रतियोगिता से आगे रह सकें। दूर तक देखने की कोशिश कीजिए, वहाँ तक मत देखिए जहाँ तक सब लोग देख रहे हैं, बल्कि वो देखने की कोशिश कीजिए जो वे नहीं देख पा रहे हैं। दोस्तों, ये थी better and faster book summary. आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ, और अगर आप किसी अपनी पसंद की बुक समरी सुनना चाहते हैं तो हमें कमेंट में बताएँ, हम उसकी समरी लेकर आएँगे। वीडियो की को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।